तो ऑनेबल सुप्रीम कोर्ट ने भी रिसेंटली यही कहा था कि आप चाहे बेग बोरो स्टील करें, आपको जो है वाइफ को मेंटेनेंस देनी ही पड़ेगी।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Advocate Nitish Banka, आप हैं मेरे YouTube channel Lexspeak Legal में। आज मैं आपके सामने एक बहुत ही बेहतरीन वीडियो प्रस्तुत करने जा रहा हूं। आज मैं आपको ये बताने जा रहा हूं कि क्या अपने आप को बेरोजगार यानी अनएम्प्लॉयड दिखाने से या फिर जॉब छोड़ देने से क्या मेंटेनन्स जो है बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, क्या वाइफ को बिल्कुल भी मेंटेनन्स नहीं देनी पड़ेगी, क्या आपकी जो मेंटेनन्स है वो बिल्कुल शून्य या ज़ीरो हो जाएगी। आज इसका जो है एनालिसिस करते हैं और ये मैं जो है प्रैक्टिकल केसेस से समझाऊंगा जो रियल लाइफ में कोर्ट्स में हुए थे और क्या-क्या सिचुएशंस कोर्ट्स में हुई थी, क्या जज साहब ने डिसाइड किया, कितनी मेंटेनन्स बंधी या बिल्कुल भी नहीं बंधी। आज हम जानेंगे इस वीडियो के द्वारा। वीडियो को पूरा देखेगा और हम आगे बढ़ते हैं।
तो ऑनेबल सुप्रीम कोर्ट ने भी रिसेंटली यही कहा था कि आप चाहे बेग बोरो स्टील करें, आपको जो है वाइफ को मेंटेनेंस देनी ही पड़ेगी। तो ऑनेबल सुप्रीम कोर्ट की भी कई जजमेंट है जिसमें आप ये कहते हो कि आप बेरोज़गार हो, आपके पास जॉब नहीं है, आपके पास पैसा नहीं है मेंटेनेंस देने को, तो कोर्ट ने भी यही कहा था कि हम जो है आपकी कोई मदद नहीं कर सकते, आप चाहे उसे पैसे को चुराओ, चाहे उसे जो है भीख मांगो, आपको मेंटेनेंस देनी ही देनी पड़ेगी। तो जब ऑनेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये चीज़ें कह दी हैं तो फिर बात ही ख़त्म हो जाती है।
देखिए क्या है कि जब भी, अ, वाइफ साइड को मेंटेनन्स देने की बात आ जाती है तो हस्बैंड साइड ये सोचती है कि, अ, वकील साहब आप ये बताइए कि मेरी वाइफ ने मेरे साथ इतना बुरा किया, उसने क्रुएल्टी की, घर छोड़ के वो खुद गई और उसने जो है मेरे परिवार वालों को भी बड़ा, अ, भला बुरा कहा, तो मैं किस बात की मेंटेनन्स दूँ। या वकील साहब ये बताइए कि मेरी वाइफ कुछ ही दिन रही मेरे साथ, दस दिन रही, कई केसेस में पंद्रह दिन होता है, कई केसेस में बीस दिन भी होता है, तो क्या फिर भी मुझे वाइफ साइड को मेंटेनन्स देना पड़ेगा, क्योंकि वो तो साथ रही नहीं, हम लोग साथ ही नहीं रहे हैं और ऊपर से ये केसेस डाल दिए हैं, हम बहुत परेशान हैं, क्या करें। और कई केसेस में कई क्लाइंट्स, अ, जब मेंटेनन्स बन जाती है तब ये बोल देते हैं कि अब मैं अगर जॉब छोड़ देता हूँ क्या ये ऑर्डर मॉडिफाई हो जाएगा, क्या मेंटेनन्स जो है इंटरिम मेंटेनन्स ज़ीरो हो जाएगी, क्योंकि अब मैंने जॉब छोड़, छोड़ने की सोच रहा हूँ या मैं बिल्कुल ही जो है काम नहीं करता हूँ या कोई छोटी जॉब भी पकड़ लेता हूँ, ऐसी, अ, सिचुएशन में क्या मुझे इतना पैसा वाइफ साइड को फिर भी देना पड़ेगा। तो ये सब सवाल आपकी साइड से मुझे आते हैं और मैंने सोचा इस पे एक डिटेल्ड वीडियो बनाऊं थ्रू, अ, my experience, जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है कोर्ट्स में और कैसे जो है कोर्ट, अ, जो है आगे ये डिसाइड करता है कि मेंटेनन्स बननी चाहिए या नहीं बननी चाहिए।
और एक सिचुएशन ऐसी भी हो जाती है कि आप अपने बैंक अकाउंट्स पूरे छुपा दीजिए। बिजनेस साइड के लोगों के लिए ये ज़्यादा अप्रोप्रिएट है जो बिजनेस करते हैं कि अपने बैंक अकाउंट जो है छुपा देते हैं, कैश में डीलिंग करते हैं और कंपनी है तो लॉस दिखा देते हैं। तो ये सब सिचुएशंस में मेंटेनेंस कम करने के बहुत सारे ये टैक्टिक्स हैं जो आप लोग यूज़ करते हैं जब भी आपका मेंटेनेंस केस होता है। कोर्ट्स कैसे इसे डील करते हैं, आज हम उस पर जो है लाइट डालेंगे, गौर फरमाएंगे। देखिए क्या होता है कि मेंटेनेंस का लॉ बिल्कुल सिंपल सा है। मेंटेनेंस का लॉ ये है कि आपने अगर वैलिड शादी की है और वाइफ जो है वो अर्निंग नहीं है या बिल्कुल भी जो है उसके पास कैपेसिटी नहीं है, कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, तब आपकी को जो है मेंटेनेंस देना ही होगा। अब मैंने पिछले वीडियोस में कवर किया है कि कैसे जो है वाइफ की सोर्स ऑफ लिविंग पता करें तो मेंटेनेंस ज़ीरो भी हो सकता है, पर आज हम उस टॉपिक पे नहीं जा रहे, वो मैंने पहले डिस्कस किया हुआ है, तो आप मेरी वीडियो पुरानी वीडियोस देख सकते हैं। अब आज हम ये बताने जा रहे हैं कि अगर मेंटेनेंस जो है बिल्कुल ज़ीरो करनी है जॉब छोड़ के, क्या आप ज़ीरो अपनी इनकम ही ज़ीरो दिखा दें, क्या मेंटेनेंस ज़ीरो हो जाएगी? ये क्वेश्चन है, इस पे हम आज हम कोशिश करेंगे आंसर करने की, क्योंकि आ, मैंने पहले भी बताया था कि कोर्ट जो है आपकी इनकम देखती है, आ, उस बेसिस पे जो है मेंटेनेंस बनता है। बट अगर आप अपनी इनकम ही ज़ीरो कर देंगे तो क्या उस सरकमस्टांस में मेंटेनेंस बंधेगा या नहीं बंधेगा, इस चीज़ पे हम देखेंगे। देखिए अब एक सिचुएशन एज्यूम कर लीजिए कि आप पति और पत्नी है, दोनों साथ रहते थे, आप जॉब पे जाते थे, घर का खर्चा सारा उठाते थे और आपका रिलेशनशिप बिल्कुल नॉर्मल है, कोई अभी जो है डिस्प्यूट नहीं आया, जो अभी दिख रहा है वो कोई डिस्प्यूट नहीं था, तब आप क्या करते ऐसे सिनेरियो में अगर आपकी जॉब चली जाती तब भी आप जो है घर में पैसा देना तो बंद नहीं करते, चाहे आपकी सेविंग्स हो वहाँ से आप या इन्वेस्टमेंट हो वो निकालते या फिर अपनी नई जॉब ढूंढते, तो आप जो है घर तो अपना चलाते ही, चाहे आपका इनकम सोर्स बिल्कुल ख़त्म हो गया है, अब आप बिल्कुल भी अर्निंग नहीं हो, आपकी को जॉब से निकाल दिया है। तो सेम सिचुएशन कोर्ट देखता है कि अगर आपकी जॉब आज की डेट पे चली गई है या आपने छोड़ दिया है या जानबूझ के छोड़ दिया है या आपने कोई निचली वाली जॉब पकड़ ली है, तो क्या आपको जो है मेंटेनेंस उतनी ही लेवल पे देनी होगी? इसका आंसर यस है, आपको उसी लेवल पे मेंटेनेंस देनी पड़ेगी, चाहे आप एक छोटी सी जॉब पकड़ लो, चाहे आप जॉब छोड़ दो या अपने आप को अनएम्प्लॉयड शो कर दो बाद में, या अपनी कोई बैंक स्टेटमेंट या कुछ भी शो नहीं करते। वो चीज़ पे मैं अलग से आऊँगा कि उस केस में क्या होगा, कोर्ट क्या करेगा कि अगर आप अपनी बिल्कुल भी बैंक स्टेटमेंट नहीं शो करते और अपने आप को बिल्कुल बेरोजगार कहते हो और कहते हो कि कोई बैंक में मेंटेन नहीं करता, वो सिचुएशन अलग है, वो मैं इसके बाद आता हूँ। तो पहले एक सिनेरियो हम ये देख लेते हैं कि अगर आप बिल्कुल जॉब छोड़ देते हो और आप जो है अर्निंग नहीं हो अभी, और आपने अपने आप को अनएम्प्लॉयड घोषित कर दिया है कोर्ट के सामने कि जी जनाब मेरी तो जॉब छूट गई है, मैं तो मेंटेनेंस दे नहीं पाऊंगा क्योंकि अब मैं अनएम्प्लॉयड हूँ, आपने कोर्ट को ये बोल दिया। कोर्ट जो है इसमें यही कहेगा कि अगर आपके परिवार आपके साथ होता और तब आपकी जॉब छूट जाती तब भी आप जो है वाइफ साइड को मेंटेन करते, तो इस हिसाब से जो आपकी लास्ट ड्रॉन सैलरी है उस बेसिस पे मेंटेनेंस कोर्ट बांध देगा। डिपेंडेंट्स हैं उसका माइनस हो जाएगा, बट वन थर्ड सैलरी आप मना मान के चलिए कि आपकी वन थर्ड की लास्ट ड्रॉन सैलरी पे मेंटेनेंस आपके ऊपर बन जाएगी, चाहे आप ये शो कर दो कि आप अनएम्प्लॉयड हो। अब एक क्वेश्चन ये भी आता है कि मेंटेनेंस बनने के बाद मैं जॉब छोड़ देता हूँ तो क्या मॉडिफिकेशन की एप्लीकेशन कोर्ट एक्सेप्ट करेगा? बिल्कुल भी मत ट्राई कीजिए, बहुत ही ख़राब आइडिया है। इससे अच्छा आप अपील में जाइए, मेरिट्स पे लड़िए, वो ज़्यादा इजी तरीका है। आप जो है अगर अपनी जॉब दिखा छोड़ देते हैं और कोर्ट को ये दिखाते हैं मैं अब काम नहीं करता, या छोटे लेवल की जॉब है, कोर्ट बिल्कुल एंटरटेन नहीं करेगा ऐसी एप्लीकेशन, कॉस्ट लगा के उल्टा डिसमिस ना कर दे। तो ये चीज़ जो है बहुत ही ख़राब आइडिया है, ऐसे विचार अपने दिमाग में मत लाइए। अब एक और सिनेरियो है कि जी हम बिजनेस बिजनेस फैमिलीज का है कि हम अपनी कंपनी में लॉस दिखा देते हैं और हम जो है अपनी बैंक अकाउंट स्टेटमेंट, तो कईयों की कैश में डीलिंग होती है तो बैंक अकाउंट स्टेटमेंट तो हम दिखाते नहीं है। अब ऐसे केसेस में क्या होगा कि वाइफ साइड अगर आपके साइड के इन्वेस्टमेंट, एसेट्स, प्रॉपर्टी अगर आप ओन करते हो या फिर आपकी गाड़ी या आईफोन भी अगर आप कैरी करते हो, वो सब चीज़ें अगर कोर्ट को दिखा पाई तो कोर्ट आपके ऊपर गेस वर्क पे मेंटेनेंस फिक्स करेगा। अब ये गेस वर्क क्या है? गेस वर्क ये है कि कोर्ट जो है अपने आप से आंकलन लगाएगा कि अगर आप आईफोन कैरी कर रहे हो, गाड़ी चला रहे हो, तो आपकी इनकम, मंथली इनकम किस रेंज में होगी। ऐसे में जो है मेंटेनेंस बहुत हाई बनने के चांसेस है। आ, एक, एक क्लाइंट थे हमारे, उन्होंने शो किया कि वो कुछ काम नहीं करते हैं, वो जो है बिजनेस में उन्होंने लॉस दिखा दिया और वहाँ दिखा रहे कि हर महीने मैं दस लाख रुपए तो अपने एम्प्लॉयज़ पे खर्चा कर रहा हूँ कि यहाँ पे इनको जो है मैं सैलरी दे रहा हूँ, अपनी कंपनी में मेरे को लॉस हो गया। तो उस केस में कोर्ट ने एक लाख रुपए मेंटेनेंस बांध दी, क्योंकि कोर्ट ने ये कहा कि अगर आप अपनी कंपनी में पैसा खर्च कर रहे हो, लॉस दिखा रहे हो, आप अच्छी गाड़ी चला रहे हो, अच्छा रहन सहन कर रहे हो, तो वाइफ को भी उस, उसी चीज़ का अधिकार है, चाहे आप कह रहे हो कि अभी आप लॉस में हो, बट आप कहीं ना कहीं से लोन लेके अपनी कंपनी को तो बचा रही हो। वैसे ही आपको वाइफ और अपने बच्चों को मेंटेन करना होगा। एक लाख रुपये मेंटेनेंस उस केस में बांध दी है। तो end of the day conclusion ये है कि अगर आप अपनी इनकम छुपा देते हो, बिजनेस में लॉस दिखाते हो, बैंक अकाउंट स्टेटमेंट नहीं दिखाते, तब भी आपके ऊपर मेंटेनेंस बिल्कुल बंधेगी ही बंधेगी।
अब एक सिनेरियो और डिस्कस कर लेते हैं। इसमें यह है कि अगर सपोज ये हो जाता है कि आप अपनी इनकम जो है नहीं दिखाते, बैंक अकाउंट स्टेटमेंट नहीं दिखाते और वाइफ साइड के पास भी कोई प्रूफ नहीं है आपके बैंक अकाउंट्स का और ये सब, नई नई शादी थी तो आ, कोई प्रूफ नहीं है उसके पास, तब कोर्ट क्या करेगा ऐसे सिनेरियो में? अगेन वो गेस वर्क पे जाएगा, जैसे मैंने आपको पहले बताया, आपका रहन सहन देखेगा। अगर आपका रहन सहन भी वाइफ साइड नहीं दिखा पाई तो उस केस में कोर्ट मिनिमम वेजेस पे तो मेंटेनेंस बांधेगा, जो भी आपकी स्टेट में प्रिवेलिंग लॉ है मिनिमम वेजेस के, और जो आपका प्रोफेशन था उस बेसिस पे मिनिमम वेज कैलकुलेट करके, ऑब्वियसली एक रिक्शा रिक्शा वाले का मिनिमम वेज अलग होगा और जो एक प्रोफेशनल है जो अनएम्प्लॉयड बैठा है उसका मिनिमम वेज अलग होगा। तो ऐसे मिनिमम वेजेस पे जो है कोर्ट मेंटेनेंस बांध देता है। तो अपने आप को बिल्कुल बेरोजगार दिखाना बहुत बड़ी बेवकूफ़ी होती है। मेरे को लगता है, ऐसे लगता है कि लोग बेवकूफ़ी इतनी क्यों कर रहे हैं, कोर्ट में जाके ऐसी चीज़ें बोल रहे हैं कि मैं बिल्कुल बेरोजगार हूँ, अपनी वाइफ को मेंटेन नहीं करूँगा। रादर आपको जो है मेरिट्स पे फाइट करना चाहिए मेंटेनेंस केसेस को। ऐसे आपको नहीं दिखाना चाहिए कि आप अनएम्प्लॉयड हो, आपके पास कोई इनकम सोर्स नहीं है, कोर्ट नहीं मानेगा, ये चीज़ आप ध्यान रखिए। और ये चीज़ का आपको बहुत बहुत ध्यान रखना है। अगर आपको ऐसी एडवाइस दी जाती है, ऐसी एडवाइसेस बिल्कुल भी मत लीजिए। और एक और चीज़ है, इस पे मैंने आर्टिकल्स भी लिखे हुए हैं मेंटेनेंस के ऊपर, आप वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके चेक कर सकते हैं। बहरहाल वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को जो है सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए कि क्या आपके साथ भी ऐसी सिचुएशन है, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मैं भी देखता हूँ आपकी अगर ऐसी सिचुएशन है तो देखते हैं क्या सोल्यूशन निकल सकता है। तो फ़िलहाल के लिए धन्यवाद। Thank you for watching my video.